मैं अजoter हो चुछ है अलक्ती है को ऐसार्लत। होती एक सुस्वाइट इविपलर सअब यहां पर एक से पास्टाइब एक्टाइक इसे में सबस्क्राइब करम यहं वाग cat ये और ये शायनी कर घार गार रहा है विए शायनी करने के लिए हमें क्या क्या काम करना पड़ेगा ये चीज़े सीख लीजिए गा सारी के सारी चीज़े याद रखेएगा इसमें बड़े शोट कुछन पुछ जाता है ग्रव locks गोटिएक कोसन के लहाँ आर्पिस कहलंगे है क्रोमिंग घ्राइट कोन सरी तदे समरी एक्रॉमीम के लीए प्लेटिंग के लिए जो एनोड इसमाल होता हुए किस चीज का बना होता है यह थोड़ सा डिफरेंट होगा अगर स्टीर की उपर हम क्रॉमिंग करना चाहते हैं तो इसको पहले हम कॉपर या निकल के लेक्ट्रोप्लेटिंग क्यों करते हैं रिजन वाई यह तीन तरह के शो आर सी बड़ा आर चोटा इसके लिए काम क्या करना पड़ेगा काम यह सिंपल सा है आपने एक टैंक लेना है अब यह बत यहाद रखते जाएगा लिखने लास में मैंने एक टैंक ले लिया आप इस टैंक के अंदर सबसे पहले काम जाता है कि आपने अलेक्रोलाइट याड करना है अलेक्रोलाइट हम कहता है जिस जो हमारे पास जिस चीज़ की अलेक्रोलाइटिंग करना जाते है उसी का साल्ड इस्तेमाल करना है उसी का साल्ड इस्तेमाल कर रहे होना है यहां पर जो मैंने अलेक्रोलाइट इस्तेमाल कि हो है क्रॉमियम सल्फेट यह नाम याद पास जो electrolyte है, इलक्ट्रो light, यह हमारे पास कौन सी चीज बनेगी यहाँ पर Chromium Sulfate Cr2 SO4 Thrice यह हमारे पास Chromium Sulfate का formula होता है, जैसे यह Ionized होता है, तो यह वरी चीज़ बनाता है, यह याद रखिएगा जब यह Ionize होता है, तो क्रोमियम प्लस टू बना देता है और कितने बनेंगे दो और इसके बाद हमारे पास सेकंड नंबर बन जाता है एसो फॉर माइनस टू और यहां पर थ्री आ जाएगा क्योंकि तीन सलफेट आइन बनेंगे दो क्रोमियम का इंद बन पर होते हैं पहले नंबर पर हमने एक चीज़ सीख लिए है जी हमने जो अलेक्टोलाइड लेना है वह क्रोमियम सलफेट क्रोमियम सलफेट असर में साट ह पादि ईसके नड्र लेका Dann डाहित ने पॉत्फ पानी के दर डिजोल करने का पहाद अपनी यहां मैं डाल देवे इसके इंदर बिक इंदर पिक्र के अन्दर अँपने एक इनोट लेना है और छिए एनोट और साथ में आपने यह एक क्फोड लेना होता है की हुई है तो यहां पर यहां पर किसी भी चीज का हो सकते हैं सहिए इस चीज ही क्या हो सकता है यह चिज़े याद रख히े है न करता हूं R Us Us से तर्मिनल लोड़ना है और चमज को बैटरी के पोस्टिव टर्मिनल से यह नेगर Governor बैटरी के पोस्टिव टरनिल से जुड़ा होगा को हम नाम दे रहे होते हैं व इसको हम कैथोड़ का नाम देते हैं इह ना हमने बैटरी के वे जाद रोखिए ए नेगटिव टर्मिनल से जोड़ना है और यह पोसिट गुश्ट एव ऐवाले चीज ना केतोड होगी यह वाले चीज कातोड गो बलाई है उस मेटल काते हैं अशुर करना होती है यह हमने श्तौनल मेकानिजम के अंदर पड़ा हुआ है जिसकी एलेक्रोप्लेटिंग हमने करनी होती है सब्सक्राइब यहां पर थोड़ सा काम चेंज है वह क्या है आपने अनोड बनाना है एंटी मॉनियल लेड इस चीज़ का अनोड बनाना और यह नाम याद रखिएगा तो यह पुछा जाता है कि इन दा क्रॉमियम इन अनोड इस मेड़ आप और किसी बनाता है एंटी मॉनियल लेड यह सिंपल सी बात याद रखनी है एंटी मॉनियल असरे में एक मैटल ही है इसका आपने अनोड बनाना अनोड बनाने के बाद कर थोड़ किस चीज का बनाना इस सीर्व को गया रखा जिसक क्रॉमियम इलेक्ट्रॉप्लेटिंग क्रॉमियम की इलेक्ट्रॉप्लेटिंग में क्या काम हो रहा होता है सबसे पहला काम एलेक्ट्रलाइट जो आपने यूस करना है वो किसको अन्य जाए ये क्रोमियम सल्फेट वी यूस वी यूस हम इस्तेमाल कर रहे होते हैं एलेक्ट्रलाइट एक एसे चीज़ होते हैं जिसको हम पानी के अंदर या एक्वा सिलूशन के अंदर हल करते हैं इसको मेल्ट करके इस बिकर के अंदर डाल देना है एलेक्ट्रलाइट आपने इस्सेमाल करना है क्रोमियम सल्फेट का अब क्रोमियम सल्फेट का जो एलेक्ट्रलाइट इस्सेमाल करेंगे इसका फॉर्मला भी मैं साथ देखता है था हूँ chromium sulfate का होता है CR2SO3 SO4 last with 3 यानि कि thrice कहते है यह हमारे पास chromium sulfate का electrolyte समान कर लिया इसके बाद anode देखे किस चीज़ का बना होना चाहिए anode बना होना चाहिए antimonial lead का सही है anode किस चीज़ का बना anode is made up of antimonial lead और यह एक metal है anode is made up of made up of anode बना होना चाहिए किस चीज़ का of antimonial lead antimonial lead का anode बना होना चाहिए next का हम देख लेते है cathode किस चीज़ का बनाना चाहिए cathode उस metal का बना होना चाहिए जिसके उपर हम तैय चढ़ाना चाहते है जिसके उपर याद रखिये गा, सही, कैथोड किसी का बना होना चाहिए, कैथोड is made up of, कैथोड बना होना चाहिए, of that metal, of that metal, उस metal का बना होना चाहिए, किस metal का, on which we want to deposit a layer of, on which, जिसके उपर, we want to, we want to, जिसके उपर हम चाहते हैं, we want to deposit a layer, जिसके उपर हम layer चड़ाना चाहते हैं, deposit a layer, सही है, यह चीज़े, मैं आगे example लिख देता हूँ, हमारे पास such as, जैसा कि example है, iron, और steel, यह हमारे पास इसके example हागी है, अभी तक जो सबसे important बात आई है, वो यह है कि anode के स्टीज़ का बनाना चाहिए, anode बनाना चाहिए, anti-monial lead का यह नाम याद रखे दो, यह बहुत important है, past paper में, इसके बार में काफी ज़्यदा पूछा जा चुका है, अब इसके बाद आ जाते हैं, इसके अंदर कौन-कौन से reaction होते हैं, और paper के अंदर इसके मुतलिक question आ चुका है, फिर यह कहता है, write down the, write down, the redox reaction, the redox reaction, वो redox reaction लिख दे हैं, जो के हो रहे होते हैं, कहाँ पे redox reaction, in the electroplating, electroplating में हो रहे होते हैं, किसकी electroplating में हो रहे होते हैं, chromium की, इन्द अच्रो प्लेटिंग में हो रहे होते हैं, उन redox reaction के, सारे-सार रिएक्शन लिख निए, अब देखिएगा, सबसे पहला काम है जी, आपका जो electrolyte है, यह dissolve होना है, dissolve होने के बाद इसमें क्या करना है जी आपने उपर positive charge और negative charge यहां पर create होने सही मैं positive charge को वही काम करता हूँ जी positive charge को मैं रिप्रिजेंट कर देता हूँ black color से black dot से यह black यह किसको represent करेंगे यह याद रखिएगा इस चीज़ को मैं इसको उपर बना भी देता हूँ ब्लैक है सही है जो blue है उससे हम किसको रिप्रिजेंट करेंगे नेगेटिव चारी क्योंकि यह यह वाली चीज़ बनेगी है और याद रखिएगा इसके अंदर पानी भी मौजूद है इसके अंदर कूंचेच्टी मौजूद है वांटर भी महौजूद होता है और वांटर का अगर मना लिखता हूं तो वांटर का फॉर्म्ला आता है h2o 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 को अगर मैं मजीद elaborate करता हूँ तो हमारे पास water इस form में भी पाया जा सकता है H positive wine और OH negative wine इसको कहते है water की self ionization पानी खुद बाखुद ionize हो जाता है लेकिन बहुत गम हत्ता कोता है यह बात याद रखियेगा पानी खुद बाखुद ionize हो के OH negative wine बनाता है और साथ में H positive wine बना रहा होता है यह simple सी बाद अपने जहन में रखनी है कि कौन कौन साइन बना रहाता है H positive wine and OH negative wine क्योंकि हमने इन चीजों को आगे इस्तमाल करना है और इसके रावन हम एक और भी काम कर रहे होता है इसकी ionization बढ़ाने के लिए हम ionization water की बढ़ा सकते है किस तरह या कोई acid आड़ करते है या कोई base आड़ करते है हम क्या करते हैं इस electrolyte में chromium sulfate के इलावा sulfuric acid भी आड़ कर देते है और sulfuric acid का काम क्या होता है कि इसकी electrolyte इसके अंदर जो पानी के एक positive wine OH negative wine बन रहे होते है इसकी तैदाद को प्रहा देता है सही है क्योंकि यह वाली चीज आगए यूज होनी है reaction में याद रखिएगा सही इस चीज को याद रखिएगा पानी के अंदर यह वाली चीज बन रहे होती OH negative wine and OH positive wine सही है अब सबसे पहले हमारे पास जो step पाता है ionization का आता है सबसे पहले step है जी ionization ionization में क्या होता है आपका chromium sulfate ionize हो जाता है सही है और किन चीज़ां में बदल जाता है CR2 SO4 thrice यह ionize होगा ionize होके हमारे पास दो आयन chromium के बनाएगा जिसके उपर plus 3 charge होगा और 3 ions sulfate के बनाएगा जिसके उपर कौन charge होगा minus 2 यह पहली बात आपने याद रखनी है ionization के process में क्या काम हो रहा है ionization के process में मारे पास chromium ion बनते हैं और sulfate ion chromium ion को हमने यहाँ positive charge को black color से represent किया हुआ इसमें और negative ion को हमने blue color के साथ represent करवाया हुआ यह simple सी बात आपने यहाँ पर याद रखनी है अब इसके बात हमारे पास second चीज़ आ जाती है reaction at anode reaction हमने देखें जिसके उपर एक question लिखा हुआ है उसी के बारे में लिख रहे है reaction at anode anode पर कौन सा reaction होगा अब याद रखिएगा anode पर charge कौन सा सबसे पहली बात यह anode पर हमने कहा है जिसके उपर positive charge होगा उसको हम anode का नाम दे रहे हैं यह हमारे पास anode है anode के उपर charge है कौन सा प्लस प्लस वाला charge है अब इसके करीब कौन सी चीज़ आ सकती है इसके करीब या तो यह वाला negative आ सकता है या यह वाला negative क्योंकि प्लस वाला charge negative वाला charge को अपनी तरफ attract करता है प्लस वाला charge negative वाला charge को अपनी तरफ attract करेगा या तो यह आएगा या फिर यह OH negative आएगा क्योंकि यह हमारे पास negative charge है और कहीं पर negative charge नजर भी नहीं आ रहा अब असल में इसके electron देने की सलाहियत ज्यादा होती है इसकी निस्बत इसलिए यह वाली चीज यहां पर आएगी और anode पर मैंने एक बात कही थी हमेशा oxidation होती है त यह बात में यहां पर दुबारा फिर लिख देता हूँ at anode at electron निकलेंगे regon निकलेंगे किस तरह निकलेंगे इस तरह कुछ हमारे पात हो आएन आपस में मिलते हैं इसको समझ लीजिएगा 4 OH negative आएन आपस में मिलेंगे मिलने के बाद हमारे पास आगे बारी चीज़ें बन रही होती है आगे बारी चीज़ें बनती कौन सी सबसे पहले काम यह देखीगा 4 तो electron बनेगे 4 electron बन रही होते हैं पहले नमर बे बाकी चीज़ें कौन-कौन सी बनेगी बाकी हमारे पास दो water के molecule बनते हैं 2H2O बनता है और साथ में एक oxygen का molecule बनता है अब यह मुझे किस तरह पता चला यह सारी किसारी चीज़ें बननी है इसको समझेगा यह बड़ा easy है अब आपने करना किया है मैं इसको सोड़ समझाने लगा हूँ यह बड़ी चीज़ें मुझे कैसे बता चली यह बड़ी चीज़ें बनी है इसको नो चार दफ़ा चार ओएच का मतलब क्या होता है चार दफ़ा इसको लिखो 4OH नेगटिव OH नेगटिव यह कितने लेक्ट्रोन यहां से बाहर आ जाएगे पहले का मैंने कहा कि यह बड़ी लेक्ट्रोन निकाले यह बड़ी लेक्ट्रोन निकालकर पता चला यह टोटल हमारे पास कितने लेक्ट्रोन है 4 लेक्ट्रोन है 4 लेक्ट्रोन है इसके बाद एक वाटर एक वाटर का मॉलीकूल यह बन गया है एक वाटर का मॉलीकूल यह बन गया है कितने बन गए दो वाटर के मॉलीकूल बन गया है यहाँ और दो ऑक्सिजन बचे हुए यह दोनों को दोनों ऑक्सिजन आपसे मिलेंगे और हमारे पास O2 बना देंगे यह काम असल में हो रहा होता है दो वाटर का मॉलीक्यूल एक एक का मॉलीक्यूल और चार लेक्ट्रॉन रिलीस होते हैं यह सिंप्ल सी बात याद रेखे इसको ड्राग कर लेजिए के ताकि आपको यह वाली चीज याद करने में असानी हो सही है यहाँ वीटियो थोड़ी से रोक के आप देख लिजिए का कुछ चीज वाकर समय ना आए तो पूछ लेए अब है नेक्ष्ट बात करनी है हम ने यह वर चीज हो गए रियक्षण अ एड और हो गया रियक्षण आट का चीज काम खतम करेंगे सारे Kerry iq हम लिख धिने रियक्षण ऊडियो एट कंठोर क터 पर गया blatख youug और करत पर याद रखिए घाम हमेशा रिडक्शन होती है हमेशा reduction होगी यह बात याद रखिए अब reduction का मतलब क्या है electron के हवाले से reduction देखेंगे electron को लेने की तुलाइए reduction कहलाती है अब यह जो negative charges वाले हैं यह हमारे पास देखें इसके पास है negative charge इसको हमने क्या कहा है cathode का है इसके उपर negative charge है अब negative charge की तरफ कौन की चीज़ आ सकती है çिसके उपर positive charge हो जाज हो यह वहले चीज़ की तरफ attract हो गया से तरह यह वाली चीज़ की तरफ attract हो कि इनके उपर positive charge आत्रेक्ट हो कि इसके उपर बिल्ल कुल पतली सी लेयर क्रॉमियम की बना देते हैं इस तरह बिल्गुल पत्री सी जिसके वज़े से हमारे पास अलेक्ट्रो प्लेटिंग हो जाती है ये का हो गया है ये सिंपल सी वाज याद रिखे गए यहां पर क्रॉमियम ने CR के पास प्लस थ्री चार्ज इसने तीन एलेक्टरोन लेने तीन एलेक्टरोन लेने के बाद इसने चेंज हो जाना होता है किसके अंदर क्रोमियम में और इसके उपर आके डैपोज़ट यह मैटल है यह क्रोमियम जो यह वाला आएन होता है यह वाली मैटल है यह आग इसकी सता के उपर चिमट जाए को कि उसके पास नेगेटिव चार्ज है इस तरह हमारे पास अलेक्ट्रोप्रेटिंग का प्रॉसेस हो जाता है अब जो यह कोर कुश्चन आता है इसके अंदर से यह होता है कि हम अगर स्टील के उपर प्लेटिंग करने बढ़ती है बात को समझेगा यह कुश्चन पहले लिखनों यह बाद में इसको क्वेश्चन का आंसर भी यह पास्पर मड़ी दफ़ा आ चुक है क्वेश्चन इसको याद लखिएगा क्वेश्चन के आता है वाइए स्टील इस जो स्टील होता है प्लेटेड एलेक्ट्रो प्लेटेड विद कैते जी स्टील पहले हम अलेक्ट्रो प्लेटेड क्यों करते हैं किसके साथ है विद नेकल और कॉपर नेकल और कॉपर इन अब इसका मतलब यह है यह कहता है हम जब भी स्टील के उपर है मैं कहता है यह मेरे पास एक स्टील की रॉड है है इसके उपर मैं अगर क्रोमियम करतें कोensa के सुद्ध और कि उसके उपर निकल की यह वाली एक पर यह निकल की यह बात याद रखिए अब यह पहली तै किसकी चड़ाई है कोपर या निकल मैं सैंबल रिख रहा हूं copper के लिए C U nickel के लिए और इसके बाद आप chromium के electropelating करते हैं इसके बाद किसकी तया जड़ा रहे होते हैं chromium के लिए इसके बाद ही क्यों जड़ा है direct क्यों जड़ा ही इसकी reason पूछ रहा है आप पहले copper या nickel की तया की जड़ाते उसकी लेक्ट्रो प्रेटिंग क्यों करते हैं बात में chromium की लेक्ट्रो प्रेटिंग क्यों कर रहे हैं बात में chromium की second number पे हो रही है पहले हम इसकी करते है reason why यह question है असल में reason यह है कि जो copper की surface होती है वो बड़ी shiny होती है, मुलाइम होती है उसके उपर अगर direct chromium की तया चड़ा देंगे न उससे होता यह है कि वो chromium की तया उखड़ती रहती है English के लिए एक word होता है adhesive adhesive का मतलब होता है उसके साथ चिमटने की सिलाहियत किसके साथ? chromium की steel के साथ चिमटने की सिलाहियत कम होती है जिसके होज़ा ऐसा ऐसा उखड़ती रहती है अब इस problem का solution यह निकाला कि पहले अगर आप chromium की electroplating करना चाहते है steel के उपर तब सरब सर पहला काम यह करें कि steel के उपर electroplating करें first of all nickel की या copper की फिर आप chromium की electroplating करें फिर आपको फाइदा होगा इस चीज़ का फिर आपको इस चीज़ का फाइदा होगा फिर नहीं तैव खड़ेगी असल में जो main काम होता है ना इनका copper और nickel का यह adhesive यह adhesion provide करते है adhesion adhesion का मतलब क्या है जुडने में मदद देते हैं किसे में मदद देते हैं जुडने में मदद देरे होते हैं यह simple सी बात आपने अपने जहेंर में रखनी है सब्सक्राण से है का answer लिखना इसे है चले जी question का answer लिखते हैं also during electroplating electroplating of steel steel के electroplating की हम क्या करता है स्टील Firstly या first वी Electroplated Electroplated with Copper और Nickel करते हैं पहले Copper या Nickel के साथ इसकी Electroplating करवाते हैं Because क्यों करवाते हैं because क्योंके the chromium layer chromium layer जो chromium की layer होती है cannot adhere cannot add hair adhere का मतलब होता है जुणना add hair का मतलब का आता है जुणना काता है जुणना काता है जी chromium की layer होती है वो cannot adhere नहीं जुण सकती on the surface of steel steel की surface के उपर chromium की layer proper तोर पर नहीं जुण सकती अब आपको करना क्या पड़ेगा firstly firstly nickel और copper निकल या copper को electroplating करवाते हैं firstly निकल और copper is electroplated electro plated and then and then और उसके बाद हम क्या करते हैं and then we electroplated we electro plated chromium इसके बाद पहले हम copper या nickel की तर जड़ाएंगे फिर chromium की तर जड़ाएंगे और यहां पर जो chromium होगा ना chromium copper और nickel यह असल में adhesion के तोर पर काम कर रहे होते हैं जुड़ने पर मदद देते हैं अटेच्मेंट में मदद देते हैं यहां यहां पर निकल और copper निकल और copper जो हैं प्रवाइड प्रवाइड एड़ाएड एड adhesion जुड़ने में मदद दे रहे होते हैं adhesion of chromium chromium को जुड़ने में मदद दे रहे होते हैं on the surface of on the surface सता पर किसकी सता पर of steel यह बात आप याद रखिएगा यह जितने भी short question possible थे हुआ आपको बता दिये हैं तीन चीज़े most important इस पूरे का पूरा procedure में एक हमारे पास anode antimonial lead का बना हुआ है reactions reactions के बाद यह short question आता है और इसके साथ यह diagram बनाई हूँ यह diagram को समझ लिजे कर यह diagram आती है तो सारी चीज़े आप explain कर देंगे कि क्या क्या काम हो रहा है यह था हमारे पास simple सा तरीका कार आप किस तरह electroplating कर सकते हैं क्रोमियम की क्रोमियम की electroplating किस तरह की जा सकती है यह हमारे पास आज की lecture में अधिस